हाँ जी दोस्तों, कितना मैं साइरस और आज का वीडियो है जिसमें हम बात करने वाले हैं Fish Oil और Milk एक साथ ले सकते हैं, नहीं ले सकते तो क्यों, कब ले सकते हैं, कैसे ले सकते हैं। ये सवाल पिछले दो सालों से लोग मुझसे पूछते आ रहे हैं। हालांकि मैंने हमेशा से जवाब ज़रूर दिया है, लेकिन कहीं ना कहीं डिटेल्स में वीडियो बनाना ज़रूर पड़ा मुझे, ताकि आप इसकी गहराई को समझें, सिंपल साइंस को समझें। तो जल्दी से शुरू करते हैं। एंड में फ्री गिव अवे भी है जो Nutrabay की तरफ से पांच लोगों को Fish Oil फ्री में दिया जाएगा। तो आज की मैं एंड में बताऊंगा फ्री गिव अवे के बारे में, साथ में Nutrabay का जो ओमेगा थ्री है Fish Oil, इसको रिव्यू भी करेंगे। सो जल्दी से शुरू करते हैं दोस्तों वीडियो। सो पहली बार आए हैं तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन भी दबा दें, ताकि जब भी मैं फिटनेस, ग्रूमिंग और हेल्थ से रिलेटेड वीडियोस डालूं आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। दोस्तों, बहुत सारे लोग सोचते हैं कि Fish Oil Milk को लेने से हमें हमें स्किन की प्रॉब्लम हो जाएंगी, हमें वाइट पैचेस आ जाएंगे या पिगमेंटेशन आ जाएगा या कुछ और प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन इसमें कोई भी सच्चाई नहीं है। साइंस ने आज तक कोई भी ऐसी चीज़ डिस्कवर नहीं करी है। आइए जानते हैं, दुनिया में कई ऐसी डिशेस हैं जो फिश और Milk को एक साथ लेके बनाई जाती हैं। कई बार दही और Milk को लेके बनाई जाती हैं। मेरी मॉम कभी चिकन बनाती हैं तो उसमें दही भी डाल लेती हैं। तो नॉनवेज और दूध को एक साथ मिक्स करना कोई नुकसानदायक चीज़ नहीं है, लेकिन यहाँ पे एक कंडीशन अप्लाई होती है जिसे बात करेंगे। अभी आप अगर आप मुझे Instagram पे रेगुलरली फॉलो फॉलो करते हो तो मेरा एक फ्रेंड है वसीम, उसने मुझे घर पे बुलाया। उसने, वो बंगाली है, उसने तीन तरह की फिशेस बनाई। एक फ़िश ऐसी थी जिसमें Milk भी डाला जाता है। तो Milk और फिश को एक साथ लेने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इस बात को समझें, आयुर्वेदा भी कहता है नॉनवेज और Milk को एक साथ कंबाइन नहीं किया जाना चाहिए। रीजन ये है कि जब दो हाई सोर्सेज ऑफ प्रोटीन आप एक साथ कंबाइन करते हो तो आपको इनडाइजेशन की प्रॉब्लम हो सकती है, आपका वो अच्छे से डाइजेस्ट नहीं हो पाएगा। कई लोग अक्सर डिनर के बाद एकदम दूध लेते हैं, लेकिन आपको ये नहीं पता अपनी बॉडी पे बहुत ज़्यादा लोड डाल देते हैं। एक तो खाना भी अच्छे से डाइजेस्ट नहीं होगा, दूध भी अच्छे से डाइजेस्ट नहीं हो पाएगा। तो जब भी आप डिनर करें या फिश लें या नॉनवेज खाएं और दूध पीना हो तो उसमें दो घंटे का डिफरेंस ज़रूर रखें, क्योंकि क्या होता है जब Milk को बॉडी डाइजेस्ट करती है, हमारे अंदर एक एंजाइम होता है जिसे लैक्टेज बोलते हैं। वो लैक्टेज ही होता है जो दूध को डाइजेस्ट करने में मदद करता है। वैसे ही जब हम नॉनवेज खाते हैं उसके एंजाइम्स अलग होते हैं, तो कंबाइन करने में थोड़ा सा दिक्कत हो सकती है। तो अब मैंने जवाब दिया है कि Milk और Fish Oil में दो घंटे का डिफरेंस रखें। जब भी आप Fish Oil खाते हैं तो उसको डिनर के एकदम बाद ले लें, क्योंकि क्या होता है उसको डाइजेस्ट होने में ईजी रहेगा और रात को आपका टेस्टोस्टेरोन है ओमेगा थ्री बूस्ट करेगा आपका। अब हम Nutrabay का Fish Oil जो है ओमेगा थ्री, इसे रिव्यू करते हैं। दोस्तों, मार्केट में बहुत सारे ब्रांड्स आते हैं जो दावा करते हैं वन थाउजेंड एम जी।
लेकिन जब उनकी डोजेज आप देखेंगे, किसी में दो कैप्सूल लिखा होता है, किसी में तीन कैप्सूल लिखा होता है, यानी कि आपको तीन कैप्सूल या दो कैप्सूल जो भी डोजेज दी गई है वो लेने के बाद आपको 1000 mg मिलेगा। मैंने हमेशा से कहा है जब भी आप Fish Oil लें आपको मिनिमम 1000 mg उसकी डोजेज होनी चाहिए। अगर मैं Nutrabay का Fish Oil देखूं, इसकी एक सर्विंग में आपको 1000 mg मिल जाता है जो आपकी रिकमेंडेड डोजेज है। फिर इसमें 60 कैप्सूल है, दो महीने आराम से निकल जाएंगे। प्राइस वाइज देखूं तो बहुत अफोर्डेबल है, बिल्कुल भी महंगा नहीं है, डोजेज इसकी करेक्ट है। और अगर मैं और इसको क्रिटिकली एनालाइज करूं तो ये नॉन जीएमओ है, ये ग्लूटेन फ्री है, ये नेचुरल इंग्रेडिएंट से बना हुआ है, ये कोलेस्ट्रॉल फ्री है, ये हैवी मेटल टेस्टेड किए गए हैं, इसमें कोई भी हैवी मेटल्स नहीं है और ये हलाल अप्रूव्ड है। ओमेगा थ्री के बारे में मैंने डिटेल्स में वीडियो ऑलरेडी बना रखे हैं। ये आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है क्योंकि आपका जब ब्लड फ्लो इंप्रूव होता है तो आपकी स्किन में निखार आता है। ब्लड फ्लो इंप्रूव होने से आपके बालों की जड़ों में न्यूट्रिशन अच्छे से पहुंचता है, आपके बाल मजबूत होते हैं, आपकी हार्ट की हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है, आपकी बोन्स के लिए बहुत अच्छा है। तो इसके बेइंतहा बेनिफिट्स होते हैं ओमेगा थ्री। अपनी डाइट में ओमेगा थ्री ज़रूर लिया करें। Nutrabay की बात करूं तो इसकी डोजेज सही करेक्ट दी गई है, ये बिल्कुल भी हैवी मेटल टेस्टेड किया गया है, इसमें कुछ भी ऐसा हार्मफुल केमिकल नहीं है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं। मुझे ज़रूर बताएं आपको कैसा लगा। दोस्तों अब मैं फ्री गिव अवे की बात करने वाला हूं। Nutrabay की ही तरफ से आप पांच लोगों को ये ओमेगा थ्री दिया जाएगा। आपको करना क्या है, मेरी आज की जो Instagram पे पोस्ट है उस पोस्ट पे मैंने एक सवाल पूछा है, आपको उस सवाल का बड़ी ऑनेस्टी के साथ जवाब देना है। कुछ लोग क्या करते हैं, एक दूसरे का सवाल कॉपी कर लेते हैं, डाल देते हैं, मुझे पता लग जाता है। वो जितना ऑनेस्ट जवाब देंगे, गूगल से कॉपी पेस्ट मत करें, अपना ऑनेस्ट जवाब दें और मैं उन पांच लोगों को कांटेक्ट करूंगा और आप लोगों को Nutrabay की तरफ से Fish Oil दिया जाएगा। सो आई हाईली रिकमेंड आप अपनी डाइट में ओमेगा थ्री ज़रूर लें और ऐसा ओमेगा थ्री लें आपको एक ही कैप्सूल में इसकी प्रॉपर डोजेज आपको मिल जाएगी। सो हाईली रिकमेंड आप Nutrabay का ले सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। और अगर आप मुझसे डायरेक्ट बात करना चाहते हैं, आप Instagram पे आ सकते हैं। फ्राइडे को रात को आठ बजे मैं लाइव आता हूँ और संडे के दिन मैं यूट्यूब पे लाइव आता हूँ। आप मुझसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं, मैं आपको लाइव लेके बात कर सकता हूँ। और अगर कोई भी इंसान मुझे सपोर्ट करना चाहता है वो मेरा मेंबर बन सकता है, ज्वाइन का बटन है, आप मेंबर बन सकते हैं। बाकी मेरा साइरस वीरा चैनल है, प्लीज़ आप उसको ज़रूर सपोर्ट करें। व्लॉगिंग चैनल है, उसको ज़रूर सब्सक्राइब करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक रहता है। और कोई क्वेरी क्वेश्चन है तो मुझे आप ज़रूर बता दें। I am very very excited के पांच लोगों को Nutrabay की तरफ से ये Fish Oil दिया जाएगा। पार्टिसिपेट ज़रूर करें। और पिछली बार मैंने न्यू पिछली बार Nutrabay की ही तरफ से पांच लोगों को मल्टीविटामिन दिया जा चुका है दो बार। I am very very excited, ये उनके नाम हैं जिनको दिया गया है। बाकी आप भी जीत सकते हैं ये। Thank you so much for watching this video. Channel ज़रूर सब्सक्राइब किया करो, जब आप सब्सक्राइब करते हैं तो मज़ा आता है, अच्छा लगता है, काम करने का एक और मोटिवेशन मिल जाता है। So keep growing, spread the love.